हैं जिस पर आपको नजर रखनी है, कौन से ट्रिगर्स हैं जो कि फोकस में रहेंगे, ये जान लेते हैं। बताने के लिए शरद हमारे साथ जुड़ गए हैं। शरद, शुरुआत इस वक्त तो आईपीओ अपडेट भी है हमारे पास।
जी बिल्कुल, जी बिल्कुल मानसी। तो सबसे पहले जो है हम जो है आईपीओ ऑफ कोर्स एक खुलने वाला है हर्षा इंजीनियर्स का, यहाँ पे सब्सक्रिप्शंस का, और इस पे फोकस ज़रूर रखेंगे। आज जो है खुलेगा और प्राइस बैंड लगभग 314 से 330 रुपये प्रति शेयर पे है। अब जो है इंपॉर्टेंट बात करते हैं, सिंस पे फोकस करते हैं, जहाँ पे दीपक नाइट्रेट सबसे पहले इंपॉर्टेंट फोकस रहेगा। यहाँ पे एक एनालिस्ट मीट हुई थी और एडलवाइस के नोट में कहा गया है कि जो फायर इंसिडेंट्स हुई थी, जब आग लगी थी उनकी फैक्ट्रियों में, तो अब जो है उस फैक्ट्री की जो प्रोडक्शन अब नॉर्मल लेवल्स पे आ चुकी हैं। आगे जाते हुए जो कैपेक्स की जो अनाउंसमेंट की है उन्होंने किया है लगभग 1500 करोड़ के कैपेक्स करेंगे अगले 18 महीने में। ऑफकोर्स फिनॉल सेगमेंट में जो है जो है आप कह, कह सकते हैं ग्रोथ बहुत अच्छा दिखेगा और कमेंट्री भी बुलिश आई है। और आगे जाते हुए कंपनी बैकवर्ड इंटीग्रेशन पे भी फोकस करने वाली है और इसके कारण क्या होगा कि वो उनके मार्जिन्स जो है इम्प्रूव हो जाएंगे। और आपको पता ही है कि हालांकि अभी केमिकल शेयर्स और आ, कह सकते हैं फर्टिलाइज़र शेयर्स में थोड़ी सी मार्जिन्स में प्रेशर ज़रूर फर्स्ट क्वार्टर में देखने मिली थी। इसके अलावा अमी ऑर्गेनिक्स भी फोकस में रहेगा। यहाँ पे जो है दो इंपॉर्टेंट फंड हाउसेज ने एंट्री ली और कल स्टॉक में भी बहुत बड़ा रिएक्शन देखने मिला था और वॉल्यूम्स भी बहुत हाई थे। प्लूटस वेल्थ मैनेजमेंट और स्मॉल कैप वर्ल्ड फंड, इन्होंने लगभग तीन से लेकर साढ़े चार परसेंट तक का हिस्सेदारी जो है खरीदारी की है कल के ट्रेड में। और यहाँ पे जो बिकवाली हुई है वो प्रमोटर साइड से हुई और उनके रिलेटेड पार्टीज वहाँ पे हुई है। तो अब देख सकते हैं कि एक इंपॉर्टेंट चंक ऑफ शेयर्स कल एक्सचेंज हुए हैं। उसके अलावा बीएल फोकस में रहेगा। आज आखिरी दिन है आपको बोनस शेयर्स के लिए, एलिजिबिलिटी के लिए। अगर आप एक शेयर कंपनी का होल्ड करते हैं तो आपको जो है दो, जो, I mean, दो शेयर अगर आप होल्ड करते हैं तो आपको एक शेयर जो है बोनस के मिलेंगे। अंबुजा भी फोकस में रहेगा। यहाँ पे 16 सितंबर को फंड रेज की जो है बात होगी बोर्ड मीटिंग। केसी इंटरनेशनल को नए ऑर्डर्स मिले हैं लगभग 1100 करोड़ के। अब ये इंस्टीट्यूशनल ऑर्डर्स हैं अलग अलग बिजनेस से। न्यूलैंड लैबोरेटरीज में रेजिग्नेशन हुई है दीपक गुप्ता की, जो एक सीएफओ थे, और ये इफेक्टिव होने वाली है 14 अक्टूबर से। जेएसडब्ल्यू स्टील ने भी ये करार किया है जर्मन कंपनी के साथ डीकार्बनाइजेशन को लेके, जहां पे वो एसएमएस ग्रुप के साथ कार्बन रिडक्शन प्रोजेक्ट्स पे फोकस करेंगे और 10,000 करोड़ का आंकड़ा जो है वो इन्वेस्ट करेंगे कार्बन एमिशंस को कम करने के लिए। महाराष्ट्र स्कूटर्स भी फोकस में रहेगा। 100 रुपये का डिविडेंड जो है उन्होंने डिक्लेयर किया है और लगभग 2% डिविडेंड यील्ड है। और सेम बजाज होल्डिंग्स ने भी जो है 110% का जो है आप कह सकते हैं फेस वैल्यू पे डिविडेंड ऐलान किया है और ये लगभग 2% का डिविडेंड यील्ड है।
बिल्कुल शरद, शुक्रिया ये सारी अपडेट हमें बताने के लिए। तो ढेर सारी खबरें हैं जो कि फोकस में रहेगी, आई सारी खबरें हैं जो कि फोकस में रहेगी। आईपीओ से रिलेटेड भी अपडेट है जिस पर आपको नजर रखनी है। इसके अलावा खबरों के दम पर ऑफकोर्स chemical Stocks इस वक्त लगातार फोकस में हैं। दीपक नाइट्राइट में न्यूज फ्लो है, अमी ऑर्गेनिक्स हैं, BEL, Ambuja Cement, KC International जैसे Stocks हैं जो कि न्यूज फ्लोज दिखा रहे हैं। लेकिन जहां आईपीओ की बात चली है, Harsha Engineering का आईपीओ जो कि खुलने जा रहा है 17 सितंबर तक ये खुलने वाला है। इस आईपीओ से जुड़े सारे के सारे डिटेल्स आइए जानते हैं।